हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने all times classes Saharanpur channel पर। दोस्तों मैं SANJEEV TOMAR एक बार फिर आपको स्वागत करता हूं और आप सभी के लिए एक मज़ेदार क्लास लेकर आया हूं। आज की मज़ेदार क्लास कौन सी होने वाली है दोस्तों, वो है Coordinate Geometry, ठीक है, यानी निर्देशांक ज्यामिति। तो ये क्लास आज की इतनी बेसिक क्लास होने वाली है, इतनी बेसिक क्लास होने वाली है कि अब तलक भी आपने अगर ना स्टार्ट किया हो, अब तलक भी आप तक आपने ना शुरू किया है पढ़ना, Coordinate Geometry ना पढ़ी हो कभी भी, फर्स्ट टाइम आप देख रहे हो तब भी आप बेसिक से बात समझ सकते हैं। ज़्यादा बड़ी क्लास नहीं होगी दोस्तों, तीस से पैंतीस मिनट की तकरीबन क्लास होगी, बस बेसिक क्लास, ज़्यादा नहीं, हम इतनी ही क्लास रखते हैं, थोड़ा सा टाइम की शॉर्टेज है होती है इस वक्त, तो इसलिए आप सभी से रिक्वेस्ट है तो ये क्लास ज़रूर देखिए और लुत्फ़ उठाइए इस क्लास का, क्योंकि क्लास मज़ेदार होने वाली है। तो इस क्लास की खास बात यह है दोस्तों, बेसिक क्लास होगी, आप छोटे-छोटे पॉइंट समझोगे आप किसके, Coordinate Geometry के, ठीक है ना। Coordinate Geometry के जो फोटो छोटे-छोटे पॉइंट हैं उन पॉइंट को समझना है और थोड़ा आगे बढ़ना है फिर हमें, क्योंकि ऐसा होगा दोस्तों अगर हम डायरेक्ट कोऑर्डिनेट जो ज्योमेट्री है इसकी खास बात यह है कि दोस्तों कुछ पॉइंट इसके कॉम्प्लिकेटेड होते हैं, ठीक है। और दूसरी एक बेन एक दूसरी एक और बात यह है कि आप अगर ये चैप्टर शायद आपने ना भी पढ़ा हो, सपोज कि ऐसा भी हो सकता है कुछ स्टूडेंट्स हमारे साथ वो जुड़े हों जो साइंस ग्रुप के नहीं हैं, जो साइंस ग्रुप के नहीं हैं वो इस क्लास के लिए थोड़ा सा उन्हें दिक्कत होती है, तो इसलिए इस क्लास को थोड़ा धैर्य बनाकर देखिए। तो चलिए फिर शुरुआत करते हैं आज की अपने इस क्लास की और ध्यान से समझते हैं, ठीक है ना। आज के की पॉइंट क्या समझने जा रहे हैं दोस्तों, हम आज समझने जा रहे हैं हम की पॉइंट, और की पॉइंट आपके किसके, जस्ट वेट दोस्तों, ये की पॉइंट जो होने वाले हैं ये लीजिए, जो की पॉइंट होने वाले हैं दोस्तों ये होने वाले हैं कोऑर्डिनेट और ज्योमेट्री से संबंधित, ठीक है। तो चलिए फिर स्टार्ट करते हैं आज की इस क्लास की, ये फर्स्ट क्लास होने वाली है। तो शुरुआत करते हैं दोस्तों आज विचार से। तो क्योंकि ये हमारा रूल है कि अब कुछ भी अच्छा काम करें तो पहली सबसे बड़ी बात होती है कि दिल से मोटिवेट हो। अगर आप दिल से खुश हैं और काम करते हो फिर तो वेल एंड गुड है, अदरवाइज आप दिल से खुश नहीं है और काम करने कोई फ़ायदा नहीं है दोस्तों उस काम करने का, ठीक है। तो मैं अभी भी आपको कहता हूँ अगर दिल से मन है पढ़ने का तो पढ़ाई कीजिए, अदरवाइज अभी बंद कर दीजिए, उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता, ओनली आप समय ख़राब कर रहे हैं और समय ख़राब करने से होगा क्या, कुछ समय बाद आपको बहुत नुकसान झेलना पड़ेगा।
चलिए इसी की तरह आज का विचार भी हमारा बहुत अच्छा है। इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता कि आप कितने अच्छे हो, इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता कि आप कितने अच्छे हो, अगर आप गलत जगह पर हो तो आप बेकार हो। तो टोटल मोरल क्या निकला? मोरल यहाँ से दोस्तों ये निकला कि डिपेंड करता है आप किस जगह स्टैंड करते हो, ठीक है ना। और दूसरी बात यह है कि आप अपने एम के लिए कितने मतलब कि आकर्षित हो, कितना उसकी ओर पूरी तरह से निछावर हो। तो जितना आप जितना अपनी तरफ से दोगे इतना अच्छा यहाँ पर रिजल्ट मिलने वाला है। तो जाहिर सी बात है, एक सबसे बड़ी बात है कि आपको जगह चेंज करनी होगी, अदरवाइज आप चोर के बीच में चोर ही कहलाओगे। अगर कोई चोर की जगह पर आप बैठे हुए तो चोर कहलाओगे। इसलिए आप सभी से रिक्वेस्ट है, अपने आप को थोड़ा बनिए, बदलिए, डाइवर्ट कीजिए, तब जाकर कुछ सुधार होगा। तो ठीक है, चलिए फिर शुरुआत करते हैं आज की अपनी इस क्लास की। और इस क्लास को थोड़ा सा ध्यान से देखना होगा आपको, ठीक है ना। तो चलिए फिर करते हैं शुरुआत। और ये एक बेसिक चार्ट है, बहुत सारे डिपार्टमेंट है जिन डिपार्टमेंट के अंदर यहाँ पर आप देख सकते हैं जिनके अंदर ये टॉपिक मिलते हैं, ठीक है ना। चलिए करते हैं फिर शुरुआत। तो यहाँ पर दोस्तों आज इस चैप्टर की शुरुआत करने से पहले हमें कुछ पॉइंट जानने होंगे। सबसे पहला पॉइंट ये है, आपने शायद सुना भी हो, एक्स एक्सिस, ठीक है ना। ये ऐसे क्या बोलोगे आप, एक्स अक्ष। तो एक्स अक्ष क्या होगा, ऐसा अक्ष जिस पे वाई ना हो, तो ये कहलाएगा हमेशा एक्स एक्सिस, ठीक है ना। तो एक्स एक्सिस के बारे में मेरे ख्याल से आप समझ चुके होंगे। तो अब इसके बाद है, अच्छा एक ख़ास बात और है, यहीं पे याद करते चलो। अगर यहाँ पर देख लिया जाए वाई नहीं है, ठीक है ना, वाई ना होने की बदौलत क्या होगा आपका यहाँ पर, वाई ना होने का मतलब ये हुआ कि यहाँ पर y इक्वल टू ज़ीरो है। जब y नहीं है तो y इक्वल टू क्या रहा, ज़ीरो, ठीक है ना। तो एक और है आपका, एक टॉपिक मिलेगा यहीं पे ही y एक्सिस, या फिर क्या बोल दोगे आप उसे, y अक्ष, ठीक है, y एक्सिस और y अक्ष। अगर ये मिलता है तो जाहिर सी बात है यहाँ पर करना क्या है आपको, इसका डायग्राम ये रहेगा, या फिर आप इसे यहाँ से यहाँ लिख दीजिए, ठीक है। तो ये होगा y अक्ष, y एक्सिस, और y एक्सिस का मतलब हुआ क्या, यहाँ पे y एक्सिस का मतलब हुआ क्या, मतलब हुआ वो ध्यान दीजिए। यहाँ पर मतलब हुआ y x equal to zero, क्या रहेगा, x इक्वल टू ज़ीरो। तो मेरे ख्याल से ये भी आपके लिए ठीक होने वाला है, ठीक है ना। तो x इक्वल टू क्या रहेगा, ज़ीरो।
तो कोई प्रॉब्लम तो नहीं होगी, ठीक है। तो यहाँ तक तो ये बात आपको आई समझ। तो इसलिए यहाँ से हमें दो पॉइंट निकले, यानी वाई एक्सिस के बारे में पता, एक्स एक्स के बारे में पता चला। दूसरा एक और पता चला केंद्र क्या होता है। क्या पता लगा आपको? केंद्र, ठीक है। अगर केंद्र या फिर आपके लिए केंद्र आपका कहलाएगा जहाँ पे एक्स भी जीरो हो और वाई भी जीरो हो। अब बोलोगे आप सर ये ऐसे ही क्यों लिखा, इसकी वजह बताता हूँ। देखिए, आप किसी भी चीज़ को डिनोटेट करते हो, सपोज करो कि जो भी आपको ठीक लगता है, ठीक है ना। तो अगर बात कीजिए कि हमारे पास एक ये आकृति है, इसे दिखाना चाहते हो, तो यहाँ पर क्या है आपके पास, तो हमारे पास भी यहाँ पर चाहे तो अगर आप यहाँ से लेट करना चाहते हो इस पॉइंट से, तो यहाँ पर लेट कर सकते हो। यहाँ पर क्या कहलाएगा, एक्स एक्सिस। और यहाँ पर अगर आप लेट करना चाहते हो ये क्या कहलाएगा, ये कहलाएगा आपका वाई एक्सिस, ठीक है ना। क्या कहलाएगा ये आपका वाई एक्सिस, ठीक है। तो ये आपका कहलाएगा, ये एक्स एक्सिस, ये क्या कहलाएगा, वाई एक्सिस। तो यहाँ तक तो मेरे ख्याल से कोई प्रॉब्लम है नहीं। अगर ये वाई एक्सिस है तो इसका मतलब यहाँ पर कोई भी आकृति हो बिना एक्स वाई के आपके दिखाई नहीं जाने की, और उसके लिए सही पॉइंट क्या होगा, ये क्यों सही होगा, क्योंकि यहाँ पर अगर देख ले जाए यहाँ तक की जो डिस्टेंस है वो कवर की एक्स, और यहाँ तक की डिस्टेंस जो कवर की ये है कि आपकी यहाँ तक की डिस्टेंस है वाई। इसलिए इसका पॉइंट सपोज यहाँ पर दो है और यहाँ पर ये तीन है, तो यहाँ पर पॉइंट मिलेगा आपको दो तीन। तो ये जो पॉइंट है इसे बोलते हैं आप बिंदु। क्या बोलते हो, बिंदु। तो कभी भी बिंदु अगर आपको दिखाना हो, क्या दिखाना हो, बिंदु, तो एक तो एक्स की वैल्यू होनी चाहिए पहले, फिर उसके बाद वाई की। तो कभी भी बिंदु आपको दिखाना है, कोई भी पॉइंट आपको या कोऑर्डिनेट, इसे बोलोगे आप कोऑर्डिनेट, अगर कोई भी कोऑर्डिनेट रिप्रेजेंट करना है तो उसके लिए आपको पॉइंट लेने ही होंगे, ठीक है ना। पॉइंट कैसा होना चाहिए, एक पॉइंट में एक्स मिलना चाहिए और एक पॉइंट के अंदर आपका वाई मिलना चाहिए, ये बहुत ज़रूरी है, ठीक है ना। अच्छा, तो अब इसके बाद थोड़ी सी बात और समझते हैं। एक पॉइंट होता है जिसे आप बोलोगे मूल बिंदु। क्या बोलोगे आप, मूल बिंदु। तो ये पॉइंट रहेगा, ये बहुत बार एग्जाम में पूछे गए दोस्तों, ठीक है ना। मूल बिंदु हमेशा हो कुछ ऐसे होंगे जहाँ पे y भी जीरो और x भी जीरो। ये आपको अच्छे से याद रखने हैं। क्या रखना है, मूल बिंदु। मूल बिंदु, मूल बिंदु कैसा होगा, मूल बिंदु ऐसी आकृति होगी जो जहाँ पर आपकी y भी जीरो रहे और आपकी क्या x भी जीरो रहे, ठीक है ना। तो वो मूल बिंदु कहलाएगा। तो मेरे ख्याल से अब आप बात समझ चुके होंगे। चलिए अब बढ़ते हैं यहाँ पर क्या बिंदु नॉर्मल, सभी बिंदु नॉर्मल बिंदु कहलाते हैं? नहीं, ऐसा नहीं है दोस्तों। अब बिंदु के लिए क्या अलग-अलग साइन होंगे? हाँ बिल्कुल अलग-अलग साइन होंगे। तो इनके लिए कुछ बात आपको समझनी होगी, ठीक है ना। क्या बात समझनी होगी इस बात को आप समझ सकते हैं। चलिए, पहली बात एक और थी, आपने स्टार्टिंग में बात की थी एक्स एक्स की। क्या की थी आपने बात? एक्स अक्ष के लिए। तो एक्स एक्सिस, अगर आप एक्स एक्सिस की बात करते हो, ठीक है ना, किसकी बात करते हो? एक्स एक्सिस की। एक्स एक्स की बात करते हो तो एक्स एक्स पर जितनी भी वैल्यू मिलेगी, ठीक है, एक्स एक्स की जो भी वैल्यू होगी वो भुज कहलाएगी, या फिर उसी वैल्यू को क्या बोलोगे आप, ठीक है ना, क्या बोलोगे उस वैल्यू को? इसी वैल्यू को भुज, ठीक है ना। और वाई एक्स की जो वैल्यू होगी, वाई एक्स, तो वाई एक्स की जो वैल्यू कहलाएगी आपकी, क्या कहलाएगी? वो कहलाएगी वाई एक्स की वैल्यू कहलाएगी आपकी कोटि। क्या कहलाएगी? कोटि। ये याद रखना है, जो भी पॉइंट आपको मिला तो उसे वाई एक्स की वैल्यू क्या कहलाएगी? कोटि, और एक्स की भुज। इसे आप बोल दोगे यहाँ पे डोमेन। क्या बोल दोगे आप? डोमेन। और इसे बोल दोगे आप रेंज, ठीक है। और इसे हिंदी की अगर बात की जाए तो इसे हिंदी में बोलते हो प्रांत, इसे बोलते हो परिसर। क्या बोलते हो आप? इसे प्रांत और इसे बोलते हो आप परिसर। तो मेरे ख्याल से अब तक आपको बात आ चुकी होगी समझ में, ठीक है। नहीं, ये अच्छे से याद रखने पॉइंट, क्योंकि अभी जस्ट इसके बाद मैं कुछ क्वेश्चन आपको पुटअप करूंगा और आपको ध्यान देना होगा यहाँ पर, ठीक है ना। तो किस तरीके से होंगे क्वेश्चन, कैसे सोल्व करना है, ये आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटी है। चलिए ध्यान दीजिए, यहाँ पर ये एक कोऑर्डिनेट बना हुआ है हमारे पास, ठीक है ना, ये कोऑर्डिनेट है और कोऑर्डिनेट होने की वजह से यहाँ पर कोई प्रॉब्लम है नहीं। यहाँ पर है एक्स एक्सिस, ये है वाई एक्सिस, ठीक है ना। अगर सपोज कीजिए ये यहाँ पर दिया गया, ठीक है ना, इसके साइन याद, साइन कन्वेंशन हमेशा याद रखने, क्योंकि साइन कन्वेंशन इतना मोस्ट है, इसके बिना आपसे कुछ नहीं होगा, ठीक है ना। पहली बात, इसे फर्स्ट बोल दोगे आप, first coordinate, second, third. Hindi में अगर देख लेते तो इसे चतुर्थांश बोलते हो। क्या बोलते हो दोस्तों? चतुर्थांश, ठीक है ना। ये आपको याद रखना होगा कि डायरेक्ट क्वेश्चन पूछ लिया जाता है, ये बताइए कौन से चतुर्थांश में है ये।
ये हुआ चतुर्थांश, ठीक है ना। तो कभी भी आपसे क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि बताइए ये कौन से चतुर्थांश में है। तो इसकी कंडीशन निकालने के लिए यहाँ ध्यान दीजिए, एक्स और वाई यहाँ पर दोनों प्लस प्लस होंगे, ठीक है। अगर डैश वाली वैल्यू लोगे तो डैश वाली हमेशा माइनस हुआ करेगी। यहाँ पे एक्स माइनस है, वाई प्लस है, यहाँ पे वाई डैश, यहाँ पे दोनों डैश हैं तो ये भी माइनस और ये भी माइनस, यहाँ पे एक्स प्लस है और वाई माइनस है। तो इस तरीके की ये वैल्यू बनी। तो अब पूछ लिया जाएगा तो कि बताइए पहले चतुर्थांश में जो चिन्ह होंगे भुज और कोटि वे किस साइन से संबंधित होंगे, यानी उनका साइन कन्वेंशन क्या रहेगा। तो उन्होंने निर्देशांक चिन्ह जो रहेंगे आपके वे दोनों प्लस रहेंगे, ठीक है ना। यहाँ पर दोस्तों अच्छे से याद रखनी ये वैल्यू। बस जैसे ही हम दूसरे नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं उसके लिए अब आपको देखना क्या होगा, क्वेश्चन देखने होंगे, उन क्वेश्चन के अकॉर्डिंग काम करना होगा। तो मेरे ख्याल से अब तक बात से आप सहमत हैं तो ठीक है। तो चलिए फिर चलते हैं आगे दोस्तों, यहीं पे एक क्वेश्चन देख लेते हैं। देखिए समझिए, यहाँ पे दिया गया, सपोज कीजिए कि ये पहला क्वेश्चन यहाँ पे दिया गया तीन और दो, ये बताइए कौन से कोऑर्डिनेट में है ये, ठीक है ना। पहली बात क्या है, ये कौन से चतुर्थांश में है। तो अगर देख ले दोनों वैल्यू प्लस की हैं तो ये कौन सी है, फर्स्ट कोऑर्डिनेट में, ठीक है। दूसरी बात अगर किया जाए तो यहाँ पर माइनस के थ्री एंड माइनस के टू, तो ये कौन से में है, ये है थर्ड के में। तो यहाँ पे साइन के अकॉर्डिंग आपको आंसर देना है, समझे ना आप। तो साइन के अकॉर्डिंग आप दोगे आंसर तो ठीक है, अदरवाइज फिर आपके क्वेश्चन गलत हो जाएंगे, ठीक है ना। तो बात आई समझ में आपके। चलिए फिर देखते हैं। और अब तक जो था दोस्तों आपने देखा कि पॉइंट कहाँ है। आप पॉइंट के ज़रिए और कुछ भी निकाल सकते हैं। पॉइंट के ज़रिए क्या निकाल सकते हैं, डिस्टेंस। तो डिस्टेंस भी तो निकाल सकते हो। तो मतलब अब हेडिंग जो आपकी रहेगी इसे नोट डाउन करना चाहते हो तो अच्छा है, दो बिंदुओं के बीच की दूरी, ठीक है ना, दो बिंदुओं के बीच की दूरी। सपोज कीजिए कि आपके पास ये कोई लाइन है, ठीक है ना, ये हमारे पास कोई लाइन है, उसके दो पॉइंट दिए गए, यहाँ पे क्या है ए, यहाँ पे है बी। तो यहाँ पे क्या हुआ एक्स वन वाई वन, यहाँ पे कितना है एक्स टू वाई टू, ठीक है ना। तो डिस्टेंस अगर आप निकालने हो डी, तो डी इक्वल टू यहाँ पे कितना रहेगा एक्स टू माइनस के एक्स वन का स्क्वायर और प्लस के वाई टू माइनस के वाई वन का स्क्वायर।
यहाँ तक बताइए कोई प्रॉब्लम अगर आपको है, ठीक है ना। अगर यहाँ तक कोई प्रॉब्लम आपको नहीं है तो ये तो ये फॉर्मूला आपको अप्लाई करना है। अप्लाई करने के बाद होगा क्या दोस्तों, वो आप सब जानते हैं क्या होगा, आप इसके थ्रू अपना आंसर दे सकते हैं, ठीक है ना। तो आप इजीली इस बात को समझ चुके होंगे। ये है Coordinate Geometry. तो दो बिंदुओं के बीच की दूरी, यहीं पर एक टॉपिक और उठ सकता है, मध्य बिंदु। कि अब क्या टॉपिक उठ सकता है कि मध्य बिंदु क्या होते हैं वो समझाइए, कोई प्रॉब्लम नहीं है। ये हमारे पास कोई दो लाइन थी और सपोज कीजिए यहाँ पे ए है, यहाँ पे बी है, और यहाँ पे कितना है एक्स वन वाई वन, और यहाँ पे कितना है एक्स टू वाई टू। तो सपोज कीजिए यहाँ पे कोई मध्य बिंदु है ओ, तो ये हमें निकालना है। तो आपको कभी भी मध्य बिंदु निकालना है तो कैसे निकालना है, यहाँ पर X one plus X two बटे दो, इसी तरीके से Y one plus Y two बटे दो। तो यहाँ पर रहा, ये है आपका। अगर जब भी आपको मध्य बिंदु निकालने होंगे, ठीक है ना, तो आपके लिए ये फॉर्मूला अप्लाई कीजिए। तो अगर दो पॉइंट है तो दो पॉइंट को ऐड करने के बाद डिवाइड कर देना उसे आप। तो मेरे ख्याल से यहाँ तक की बात भी आप समझ चुके होंगे, ठीक है ना। एक और हेडिंग आ जाती है यहाँ पर, जिसे बोलते हो आप त्रिभुज का केंद्रक। क्या बोलते हो? त्रिभुज का केंद्रक। अगर त्रिभुज के केंद्रक की बात की जाए तो यहाँ पर एक त्रिभुज बना लेते हैं। सबसे स्टार्टिंग में आपने बनाया ये कोई त्रिभुज, ये लीजिए, ठीक है। अगर ये त्रिभुज है, इसके पॉइंट रख दिए ए बी सी। यहाँ पे क्या रहता है एक्स वन वाई वन, यहाँ पे क्या है एक्स टू वाई टू, यहाँ पे क्या है एक्स थ्री वाई थ्री। तो अगर ये है और आपको निकालना है त्रिभुज का केंद्रक, तो यहाँ पे करना आपको सिर्फ इतना है, ये करना है, ठीक है ना। यहाँ पे लिखना है X one plus X two plus X three बटे कितना रहा तीन। इसी हिसाब से Y one plus Y two plus Y three और बटे रहा तीन। तो ठीक है, यहाँ पर ये रहा आपका। तो X one plus X two plus X three बटे तीन रहा, Y one plus Y two plus Y three बटे तीन रहा। तो यहाँ तक बताइए अगर कोई प्रॉब्लम आपको है, ठीक है ना। तो ये रहा दोस्तों आपका, अगर केंद्रक निकालना तो ये फॉर्मूला आपको अप्लाई करना है। चलिए, और एक फॉर्मूला होता है दोस्तों यहाँ पर जो अप्लाई होता है, ध्यान देना है बस आपको, एक होता है विभाजन।
क्या होता है? विभाजन। और विभाजन की बात की जाए तो विभाजन भी आपका दो तरीके से होगा। कितने तरीके से? दो तरीके से, ठीक है ना। तो विभाजन दो तरीके से अगर देख लिया जाए तो पहला विभाजन रहेगा आपका अंत विभाजन, ठीक है ना, और दूसरा होगा आपका बाह्य विभाजन। तो इसके बेस भी आपको कई क्वेश्चन मिलते हैं, ठीक है ना। तो बस सबसे पहली बात यह है, ये आपको समझना था कि विभाजन होता क्या है। तो अगर आप विभाजन के बारे में अभी कुछ समझते हो तो अच्छा है, नहीं तो मैं दिखा देता हूँ आपको। सपोज कीजिए कि हमारा ये कोई एक्सिस है, ठीक है, यहाँ पे कोई लाइन डिवाइड है। इस लाइन को अगर आप बांटना चाहते हो तो ये विभाजन कहलाएगा। क्या कहलाएगा? विभाजन। और विभाजन हमारे दो तरह के हैं, एक अंत विभाजन, एक है बाह्य विभाजन। कोई प्रॉब्लम नहीं है ना, अंत विभाजन और बाह्य विभाजन। तो अब इनके फॉर्मूले लिख लेते हैं हम, ठीक है ना। अगर बात करते हैं हम अंत विभाजन की, किसकी? अंत विभाजन, ठीक है ना। अंत विभाजन की बात करते तो होता क्या है अंत विभाजन की बात, ये, ये है अंत विभाजन की बात, ठीक है ना। तो ये होता कुछ ऐसा है, यहाँ पर ध्यान दीजिए, इसके जो अगर आप जिसमें विभाजित करोगे उसे रखोगे एक्स वन एक्स टू, और दो पॉइंट आपके होने चाहिए। क्या होने चाहिए? दो पॉइंट। तो फॉर्मूला क्या बनेगा आपका, तो ये रहेगा आपका एक्स वन, सॉरी यहाँ पर स्टार्ट किए M one X two plus के M two, M two X one बटे कितना हो गया M one plus M two, ठीक है ना। इसी तरीके से फॉर्मूला वाई के लिए भी रहेगा, वाई वन सॉरी यहाँ पर रहेगा आपका M sorry M one Y two plus के एम टू वाई वन बटे क्या रहेगा M one plus M two, ये रहा, ठीक है। तो ये रहेगा फॉर्मूला हमारे लिए। तो यहाँ तक अगर आपको बताइए कोई प्रॉब्लम है, ठीक है ना, तो यहाँ तक कोई समस्या नहीं होगी आपको, ठीक है। तो इस हिसाब से अगर देख लिया जाए तो ये अंत विभाजन का फॉर्मूला आपको अभी तक पता चला। और देखते हैं दोस्तों, अब अंत विभाजन का फॉर्मूला ये अप्लाई करना है आपको। अब देखते हैं हम बाह्य विभाजन का, कौन सा बाह्य विभाजन। तो ध्यान दीजिए बाह्य विभाजन, तो बाह्य विभाजन की अगर बात की जाए तो यहाँ पर ये रहेगा कुछ इस तरीके से, समझते हैं, ठीक है ना।
तो देखिए यहाँ पर भी आपको दो विभाजक चाहिए जिससे विभाजन होगा। फॉर्मूला क्या अप्लाई करोगे आप, ध्यान दीजिएगा बस। फॉर्मूला आपका रहेगा यहाँ पर वही, बस यहाँ पर माइनस साइन आ जाएगा दोस्तों। M one x two minus के एम टू एक्स वन बटे क्या रहेगा M one minus M two, ठीक है। इसी तरह M one Y two minus के M two Y one upon M one minus M two. तो ये आपका यहाँ पर फॉर्मूला होने वाला है। तो मेरे ख्याल से इस फॉर्मूले को भी आपने अच्छे से तैयार कर लिया होगा, ठीक है ना। अगर ये फॉर्मूला तैयार है तो आप सबसे पहली बात तो है दोस्तों, इन फॉर्मूले को कहीं पे भी नोट करते चलिए। अगर आप इन्हें नोट करते चलोगे तो ज़्यादा अच्छा रहेगा, क्योंकि आप इजीली बात समझ रहे हो। अदरवाइज अगर नोट नहीं होगा तो आप थोड़ी सी समस्या होने वाली है। अब यहाँ पर दो कंडीशन और है, ठीक है ना, दो फॉर्मूले और हैं, चलिए देखते हैं क्या है। पहला है दोस्तों त्रिभुज का क्षेत्रफल। त्रिभुज का क्षेत्रफल, अब कोई त्रिभुज होगा आपके पास, उसका क्षेत्रफल निकालना है तो ठीक है, उस त्रिभुज का अगर क्षेत्रफल आप निकालते हो, ये ए है, ये बी, ये सी, तो यहाँ पे क्या था एक्स वन वाई वन, यहाँ पे था एक्स टू वाई टू, और यहाँ पे क्या था x three y three, sorry, ठीक है ना। तो ये था, सपोज करो कि इसका क्षेत्रफल अगर आपको फॉर्मूला निकालना, मैं बेसिक से बेसिक अच्छे तरीके बताता हूँ जिससे आप इजीली इसे तैयार कर सको, ठीक है ना। कितना भी हो सकता है इससे ज़्यादा इजी आप तैयार नहीं कर सकते। ध्यान दीजिएगा यहाँ पे करना क्या है, यहाँ पे ऐसे लिखना है आपको एक्स वाई, यहाँ पे भी एक्स वाई और यहाँ पे भी एक्स वाई, और ये वैल्यू रख दीजिए वन टू टू थ्री और थ्री वन माइनस, यहाँ पे क्या रहेगा ये रहा, ठीक है। यहाँ पे क्या रहेगा one two and two three और थ्री वन। तो यहाँ तक बताइए अगर कोई प्रॉब्लम है तो। ये आपका क्या रहा क्षेत्रफल। तो यहाँ तक कोई समस्या तो आपको नहीं होगी, ठीक है ना। तो इस तरीके से अगर देख लिया जाए तो ये आपका फॉर्मूला रहा क्षेत्रफल का। तो इसी हिसाब से एक तो बेसिक तरीका ये है, मेरे ख्याल से इस बात से आप संतुष्ट हो चुके होंगे। अगर आपको अभी भी इससे समस्या है तो एक बेसिक और तरीका बताता हूँ मैं, ठीक है ना। वैसे तो आपको ये याद करना होगा दोस्तों, ये इसी तरीके से याद करना होगा, अदरवाइज आपको पुट करने का एक तरीका दूसरा मैं बता सकता हूँ, वरना फॉर्मूला यही रहेगा।
तो देखिए अगर तीन पॉइंट है तो तीनों पॉइंट को आप इस तरह से लिख सकते हैं, X one Y two, X three Y two, X three Y three, and ये कितना होगा आपका, फिर दोबारा पुट कर दीजिए एक्स वन वाई वन। तो ये अगर आपने पुट किया और यहाँ पे देखिए करना क्या है, इसकी मल्टीप्लाई इसके साथ, इसकी मल्टीप्लाई इसके साथ, इसकी मल्टीप्लाई इसके साथ, एक ब्रैकेट में लिख दीजिए और फिर घटा दीजिए माइनस का साइन, इसकी मल्टीप्लाई इसके साथ, इसकी मल्टीप्लाई इसके साथ, इसकी मल्टीप्लाई इसके साथ, तो इजीली आपका ट्रायंगल का फॉर्मूला मिल जाएगा। तो मेरे ख्याल से ये ट्रिक आपको अच्छी लगी होगी, ठीक है ना। इसी तरीके से एक है, अगर आपका कोई भी चतुर्भुज का क्षेत्रफल पूछ लिया जाए, किसका, चतुर्भुज का क्षेत्रफल है, ठीक है ना। अगर चतुर्भुज का क्षेत्रफल पूछ लिया जाए तो आप क्या करोगे, ठीक है। चतुर्भुज का क्षेत्रफल पूछ लिया जाए तो क्या करोगे, यहाँ पर भी फॉर्मूला अप्लाई करना है। क्या करना है फॉर्मूला अप्लाई, वही बिल्कुल एज it is है, बस दोस्तों थोड़ा सा भी बदलाव नहीं है। बस यहाँ पर क्या लिखना है, यहाँ पे चार बार लिखना है, ठीक है ना। इस तरीके से माइनस साइन लगाया, यहाँ पे ये लगाना है चार बार, ठीक है ना। वैल्यू पुट कर दीजिए, एक दो दो तीन तीन चार चार एक, एक दो दो तीन तीन चार और चार एक। तो इस तरीके से आपको फॉर्मूला अप्लाई करना है। अब आप कहोगे सर ये फिर कॉम्प्लिकेटेड है, चलिए फिर आइए अब इसका दूसरा तरीका, इसका भी देखिए आप। ये रहा आपका दूसरा तरीका। यहाँ पे थोड़ा सा ध्यान देना, बस चार पॉइंट है तो पांच बार लिखना होगा, ठीक है ना। ये आपको ध्यान रखना अच्छे से दोस्तों, अगर आप अच्छे से ध्यान रखोगे तो यहाँ पर होगा क्या, आप इस तरीके से सोल्व करते रहोगे। ये इसकी मल्टीप्लाई यहाँ पर, ऐसे मल्टीप्लाई करने के बाद करना क्या है, एक ब्रैकेट में रख के ऐड कर देना है सबकी मल्टीप्लाई करने के बाद। उसके बाद इस तरह से मल्टीप्लाई करोगे, फिर आपको घटा देना है, क्या कर देना है आपको, घटा देना है। तो मेरे ख्याल से आज दोस्तों Coordinate Geometry के जितने फॉर्मूले थे वो सभी फॉर्मूले के लिए हमने बात की, ठीक है ना। यहाँ पर अगर एक कंडीशन कभी-कभी पूछ लेता है संरेख, संरेख होने के लिए जब भी कंडीशन रहेगी, कौन सी एक कंडीशन रहेगी, संरेख, ये देख लीजिए, ये रहेगा संरेख। संरेख की जब भी कंडीशन आया करेगी तो यहाँ पर रखना क्या है आपको, त्रिभुज का क्षेत्रफल या चतुर्भुजों का क्षेत्रफल बराबर आपको जीरो लेना होगा, ठीक है ना। चाहे त्रिभुज रहे या चतुर्भुज, उसके क्षेत्रफल बराबर आपको क्या लेना होगा, जीरो। अगर इस तरह से आप लेते हो तो आपका ये कहलाएगा संरेख, अदरवाइज ये आपका संरेख नहीं होगा। तो खैर कुल मिला के आज की जो क्लास थी ये बेसिक क्लास थी, और बेसिक क्लास के थ्रू हमने क्या किया, यहाँ पर कुछ फॉर्मूलों के बारे में पढ़ा। जितने भी फॉर्मूले हो सकते थे किसके, Coordinate Geometry के, उनके बारे में आपने अच्छे से पढ़ा, ठीक है। ऐसी मैं उम्मीद करता हूँ कि आप सभी को ये फॉर्मूले पसंद भी आए होंगे और समझ भी आए होंगे। तो ठीक है दोस्तों, चलिए अब नेक्स्ट क्लास होगी। नेक्स्ट क्लास से पहले आपके लिए आवश्यक सूचना भी है, वो सूचना सुन लीजिए। और दूसरी एक और बात, आज की क्लास दोस्तों सिर्फ फॉर्मूले से रिलेटेड थी, ठीक है। जो नेक्स्ट क्लास होगी वो लेक्चर से संबंधित होगी, उस क्लास को आप प्लीज़ ध्यान से देखना, ठीक है ना। तो चलिए फिर, तो दोस्तों अब आपके लिए एक आवश्यक सूचना है। आवश्यक सूचना ये उन स्टूडेंट के लिए है जिन्हें करंट अफेयर्स की समस्या है। करंट अफेयर्स की समस्या से क्या मतलब, ये उनके लिए मतलब ये है कि उनके पास समय नहीं बचता। बहुत सारे दोस्त हैं हमारे जिनका पार्ट टाइम जॉब भी करते हैं, पढ़ाई भी करते हैं, और समय उनके पास बिल्कुल नहीं होता। तो समय ना होने की वजह से वे अपनी करंट अफेयर्स की तैयारी अच्छी तरीके से नहीं कर पाते। तो इसलिए हमने इस बात को ध्यान में रखते हुए अपनी चैनल पर एक करंट अफेयर्स की क्लास बनाई है। और एक क्या दोस्तों, पिछले एक एक डेढ़ साल से है ये क्लास लगातार चल रही है, आपको प्रोवाइड करा दी जाएगी। और इसकी खास बात यह है, यहाँ पर हमारी जो करंट अफेयर्स है ये दो भाषाओं में आपको मिलने वाली है। दो भाषाएं कौन सी हैं ये आपकी, तो ये दो भाषाएं जो हैं आपकी, यहाँ पर ध्यान दीजिए, ये दो भाषाएं यहाँ पर हिंदी और इंग्लिश में है, ठीक है ना। हिंदी और इंग्लिश में फोर ए एम और ये है दोस्तों फाइव ए एम से, ठीक है ना। तो बात यह है, हिंदी की क्लास जो है आपकी ये चार सुबह चार बजे स्टार्ट हो जाती है। उसके बाद आप पूरे दिन जब चाहे चैनल पर विजिट कर कर देख सकते हैं। और इंग्लिश की है तो इसे भी आप इसे भी आप सुबह मॉर्निंग में फाइव बजे से पाँच बजे से स्टार्ट हो जाएगी ये क्लास, देख सकते हैं आप इसे। और सबसे बड़ा बेनिफिट ये है दोस्तों कि ये ना आपके लिए सबसे बड़ा बेनिफिट ये है कि ये शॉर्ट वीडियो है। अब आप कहोगे शॉर्ट वीडियो, शॉर्ट वीडियो इसलिए बनाई गई दोस्तों ये कि आपका समय बच सके, ठीक है ना, कि आपका समय बचाया जा सके किसी तरीके से। तो हमारा पूरा ध्येय ये है कि आपका समय बचे और उस समय में आप और कोई और कुछ काम कर सकें। इसलिए हमने क्या विचार किया, हमने विचार किया कि ओनली वन मिनट, ठीक है, ओनली वन मिनट। अगर आप ओनली वन मिनट देते हो तो करंट अफेयर्स की समस्या से हो जाएगी आपकी छुट्टी। तो निश्चिंत हो जाइए दोस्तों, करंट अफेयर की समस्या से निजात मिल जाएगा और आपकी करंट अफेयर हो जाएगी बिल्कुल पूरी तरह से तैयार। तो चलिए फिर करते हैं शुरुआत आज की अपनी इस क्लास की दोस्तों। तो एक और थी आपके साथ जो बात शेयर करनी थी दोस्तों, वो क्या थी, अगर आप फेसबुक यूज करते हो, इंस्टाग्राम या फिर टेलीग्राम यूज करते हो तो आप हमें वहाँ पर भी फॉलो कर सकते हैं, ठीक है ना। और दोस्तों आज की क्लास उम्मीद करता हूँ आपको बहुत पसंद आई होगी। और क्लास पसंद आने की खास वजह भी है क्योंकि ये क्लास बेसिक थी और की पॉइंट्स इतने अच्छे लगे होंगे आपको कि आप इजीली सारी बात समझ चुके होंगे। तो इसलिए अगर क्लास आपको अच्छी लगी दोस्तों तो प्लीज़ एक जाते जाते दोस्तों इतना, यानी कहने का मतलब यह है कि इतनी कंजूसी का भी क्या फ़ायदा, आप एक लाइक तो कर दिया करें क्योंकि ये बहुत ज़रूरी है दोस्तों, ठीक है ना। तो क्लास जो है उस पर एक लाइक किया करें, तब जाया करें। अगर आप आए हो तो इतनी तो मेहरबानी कर दीजिए, ठीक है ना। तो खैर दूसरी बात एक और है दोस्तों, अगर आपके कोई भी विचार सुझाव कुछ भी है जो आपकी राय है आप चाहते हो हमारे साथ शेयर करना तो कमेंट के माध्यम से ज़रूर बताइए। अदरवाइज कुछ आपकी वैसी भी अगर प्रॉब्लम है तो उस बारे में भी आप बात कर सकते हैं, जो भी आपकी प्रॉब्लम है, ठीक है ना। कुछ बच्चे ऐसे हैं जिन्होंने जीरो जीरो लेवल से स्टार्ट किया तो वो भी बात कर सकते हैं दोस्तों, उनके लिए भी हम पूरी तरीके से यानी पर्सनल नंबर भी आपको प्रोवाइड करा दिया जाएगा। अगर आपको वो समस्या है तो आप उस पर भी बात कर सकते हैं। सपोज आपने जीरो लेवल से स्टार्ट किया है तो शर्माने की कोई बात नहीं दोस्तों, देख दिल खोल कर अपने विचार रखिए और आपका जितना हमारी तरफ से कोशिश होगी हम पूरी पूरी सेवा आपकी करेंगे और आपको हर वो नोट्स जो भी आवश्यकता की संबंधित चीज़ें हैं वो आपको प्रोवाइड कराई दी जाएगी, ठीक है। और हमारे उम्मीद यकीन रखिए दोस्तों, आपका सिलेक्शन हम दिलवाने में अपनी ओर से कोई भी कसर नहीं छोड़ेंगे। तो ठीक है दोस्तों, इसी के साथ मैं SANJEEV TOMAR एक बार फिर विदाई लेता हूँ आपसे। हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए और अपनी तैयारी निरंतर जारी रखिए। कब तक दोस्तों? जब तक ज्वाइनिंग लेटर हाथ में ना हो। Thanks for watching.